तो जैसा कि दोस्तों आपको पता चल ही गया होगा कि इस वीडियो में हम किसके बारे में बात करने वाले हैं, जो कि बहुत ज़्यादा ही हमें परेशान कर देता है, जो notification में आ जाता है और ये हटने का नाम नहीं लेता, जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा मतलब दिक्कत हो जाता है। क्योंकि जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे भी मेरे सामने लिखा रहा है account action required, और ये जब आ जाता है तो ये हटता ही नहीं है। ये मतलब आप इधर कर लो चाहे इधर कर लो, कैसे भी कर लो, ये हटने का नाम ही नहीं लेता। आप चाहे मोबाइल स्विच ऑफ कर लो, रिस्टार्ट कर लो, चाहे आप कुछ भी कर लो, जब भी, भी आप फिर खोलोगे तो फिर से यही लिखा हो जाएगा account action required, ये हटता ही नहीं है। तो सबसे पहले हम ये जानने का कोशिश करते हैं कि आखिर ये आता क्यों है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये तब आता है जब मान लीजिए कि आपने जो अपना कोई ईमेल आईडी से लॉगिन कर रखे हैं और जो आप उसका पासवर्ड किसी और मोबाइल से चेंज कर देते हैं, लेकिन इस मोबाइल में आप जो वो पासवर्ड लॉगिन कर रखे हैं ईमेल आईडी, लेकिन इसमें आप जो पासवर्ड चेंज नहीं करते हैं, तो तब लिखा आ जाता है कि जो account action required, मतलब ये है कि आपको यहाँ पे भी जो फिर से लॉगिन करना पड़ सकता है। तो इस वजह से ये आ जाता है क्योंकि हम पासवर्ड चेंज कर देते हैं किसी और मोबाइल से, और इसमें क्योंकि अपडेट होता नहीं है पासवर्ड, इसीलिए account action required लिखा हुआ आ जाता है। देन उसके बाद अगर हमें इसे हटाना है तो हमें क्या करना है, तो सबसे पहले अगर आप चाहे तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपके सामने भी कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। देन उसके बाद भी यहाँ पे कुछ लिखा हुआ आ जाएगा कि verify it's you, you are signed out for your Google account, sign in again to continue. मतलब जो हमारा साइन आउट हो चुका है, क्योंकि मैंने इसमें जो दूसरे मोबाइल से पासवर्ड चेंज किया था, जिसकी वजह से साइन आउट हो चुका है। आपको यहाँ पे एक चीज़ जानकारी देना चाहूँगा कि आप दूसरे मोबाइल से करें चाहे यही मोबाइल से करें, कई बार ऐसा होता है कि ये हमारे सामने आ ही जाता है दिक्कत, तो हमें इससे बचना क्या है वही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अब हमें क्या करना है कि अगर हम चाहते हैं यहाँ से वेरीफाई करके नेक्स्ट पे, और यहाँ पे जो भी है, फिर इसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करके, और देन उसके बाद जो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने ये अकाउंट है डिलीट मार दिया था, तो यहाँ पे लिखा है account deleted, this account was recently deleted and may be recoverable, click next attempt to restore this account. तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि मैंने जो अपना अकाउंट है वो डिलीट मार दिया है, और ये सही बताया जा रहा है, मैंने ये जो अकाउंट है डिलीट मारा था, तो इस वजह से मेरा यहाँ पे आ रहा है। तो इस वजह से अगर आप चाहे तो रिकवर करना चाहते हैं तो इसके लिए आप जो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो भी आपके सामने ऑप्शंस आता है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे जो भी आपका ईमेल आईडी का पासवर्ड है वो पासवर्ड आप यहाँ पे डाल देंगे। देन उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं और आप अपना जो अकाउंट है रिकवर कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे आपको रिकवर करके बिल्कुल भी नहीं दिखाऊंगा, मैं आपको इसमें बताऊंगा कि आप इसे कैसे हटा सकते हैं, क्योंकि अगर आपने अकाउंट डिलीट मारा है तो बेसिक सी बात है कि आप इसे रिकवर नहीं करना चाहेंगे। तो अगर रिकवर करना चाहेंगे तो उसके ऊपर मैंने आपको बता ही दिया कि आप रिकवर कैसे कर सकते हैं। देन उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि आखिर जो हमारे सामने ये notification आ रहा है जो कि हटने का नाम नहीं ले रहा है, तो हम इसे कैसे हटा सकते हैं। तो इसे हटाने के लिए क्या करना है कि हर एंड्रॉयड मोबाइल में ये एक सेम फीचर होता है और हर एंड्रॉयड मोबाइल में आपको मिल ही जाएगा ये ऑप्शन। तो इसके लिए आपको चाहे मोबाइल कोई सा भी हो, कोई सा भी मॉडल का हो, उससे कोई मैटर नहीं करता है। ये गूगल की सर्विस है और गूगल की सर्विस हर एंड्रॉयड मोबाइल में समान रूप से एक जैसे ही होती है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपना जो सेटिंग है, सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ से अपना मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लेता हूँ। देन और देन उसके बाद आपको नीचे करते जाना है और नीचे करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अकाउंट्स नाम से ऑप्शन आ रहा है। तो ये आपको हर एंड्रॉयड मोबाइल में देखने को मिल जाएगा, चाहे आपका कोई सा भी मोबाइल हो, अगर वो एंड्रॉयड है तो ये आपको ऑप्शन देखने को मिल ही जाएगा अकाउंट्स करके, क्योंकि ये एक जो गूगल का सर्विसेज है ये हर मोबाइल में सेम होता है। तो इसको आपको नहीं सोचना है कि मेरे मोबाइल में कोई और सा या फिर उसके मोबाइल में कोई और सा होगा। तो अपना कि जो ये अकाउंट्स है इसे कैसे भी करके आपको सर्च कर लेना, ये सेटिंग में ही होता है। और अगर आपके मोबाइल में कुछ ऐसा जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है या फिर सर्च का ऑप्शन है तो आप इस पर क्लिक करके सिंपली आप यहाँ पे भी जो अकाउंट्स लिख के आप जो सर्च मार सकते हैं और जो भी है आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे अकाउंट्स आ गए, तो आप यहाँ से भी क्लिक करके उसे ओपन कर लेंगे। तो हम यहीं से इसे ओपन कर लेते हैं। देन जैसे भी इसे ओपन करेंगे तो जो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पे आपके मोबाइल में जितने भी जो ईमेल आईडी है वो सभी ईमेल आईडी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले अब आपको यहाँ पे क्या काम करना है कि जो भी आपका ऊपर ईमेल आईडी जो कि account action required लिखा रहा है, तो सबसे पहले आपको ये ईमेल आईडी देख लेना है। ऐसे बेसिकली आपको पता ही होगा कि कौन सा ईमेल आईडी है जिस पे account action required आ रहा है, लेकिन फिर भी आपको एक बार कंफर्म कर लेना है। देन उसके बाद आपको क्या करना है कि वही ईमेल आईडी आपको यहाँ पे ढूंढना है। तो आप यहाँ पे ढूंढते चलेंगे ढूंढते चलेंगे और जैसे आप देख सकते हैं कि जो मेरे को यहाँ पे ये ईमेल आईडी है मिल गया है। देन उसके बाद मैं क्या करूँगा कि इस पर क्लिक कर लूँगा। देन उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रिमूव अकाउंट, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक पॉपअप मैसेज आ जाता है कि क्या आप वाकई में ये अकाउंट रिमूव करना चाहते हैं। तो हम यहाँ से इसे ओके रिमूव पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ से हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। तो देन जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपका कुछ ही सेकंड के अंदर यहाँ से आपका अकाउंट है वो रिमूव कर दिया जाता है। और अब आप क्या करेंगे कि आप जो अपना notification पैनल ऊपर से नीचे करेंगे और नीचे करने के बाद जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे अब जो वो ऑप्शन था वो ऑप्शन पूरी तरह से हट गया। अब वो यहाँ पे आपको कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से आप अपना जो account action required लिखा हुआ आता है जिससे आप परेशान हो चुके थे तो आप उसे आसानी से हटा सकते हैं। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा है और अगर आप ऐसी और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नहीं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नए जानकारी के साथ। धन्यवाद।